दोस्तों काफी दिरू से आप लोगों के रिकमेंडेशन आ रही है कि USB Type-C वाले मॉनिटर पर मैं वीडियो बनाऊं, तो यह वीडियो विल्कुल उसी पर आधारित है, इस वीडियो के अंदर जितने भी सारे मॉनिटर मैंने लिया हुआ है, उन सब को USB Type-C के माध्यम से आप क कर दिया करें, अगर वीडियो पसंद आती है, तो साथ में सेर भी कर दिया करें, ताकि यह इंफर्मेशन सभी तक पहुश सके, आइए दोस्तों आगे हम लोग बात करते हैं कि कौन-कौन से मॉडल है, सबसे पहला मॉडल आपका पसंदिदा बैंक्यू की हम बात करें, तो बैंक्यू का यह मॉडल, एक चुरी सभी के सभी 27 इंच के अंदर हैं, क्योंकि आज का एक बेसिक साइज हो गया है 27 इंच, जिस पर काम करना बहुत ही कमफर्टेबल होता है, तो बैंक्यू का यह मॉडल ZW2785TC मॉडल है यह 27 इंच का फुल HD 75 हर्स, रिफरेस रेट के साथ म आता है, brightness intelligence technology के साथ में आता है, ताकि brightness जो है light के हिसाफ से maintain करता है, ताकि आपके दिमाग पर, आपके आँखों पर stress नहीं पड़ता, बाकि USB type C के साथ में, जो USB type C है, वो PD60 watt charging के साथ में भी आता है, यारि कि आप इसके मादियम से आप display भी connector सकते हैं, display को connect करके इस से अगर आप HDMI के मादियम से आप फिर किसी और तरीके से आप चला रहे हैं, तो USB type C से आप जो है laptop को भी charge कर सकते हैं, अपने mobile को भी charge कर सकते हैं, ये एक बहुत अची facilities monitor के अंदर मिल रही है, बाकि HDMI के मादियम से, DP के मादियम से भी आप इसको connect कर सकते हैं, बहुत अच्छ experience मिलने वाला है, साथ में ही coding mode इसके अंदर देखने को मिल रहा है, जो लोग coding करते हैं, उनके लिए monitor बहुत खास हो सकता है, क्योंकि coding mode पे जब आप जाएंगे, तो वहाँ पर जितने भी color का जो production है, वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही black screen होगी, और text आपको अलग-अलग colors मे बहुत ही fresh निखाई देंगे, जो आपके आँखों पर बिल्कुल भी stress नहीं डालने वाले हैं, बहुत ही बहतरी monitor आपके लिए हो सकता है, टाइप C के साथ में, प्राइस इन सब के महंगे होंगे, इसमें कोई दोर आए नहीं है, क्योंकि यह बिल्कुल latest technology है, इसकी price की बा 75 हर्ट्स refresh rate के साथ में ही है, वैजल लेस monitor बिल्कुल भी है, इसकी design बहुत ही खुबसूरत है, फिलिकर फ्री टेकनलोजी है, HDMI, energy saving mode के साथ में आता है, बहुत ही अच्छा monitor हो सकता है, HDMI या 5 USB type C के माध्यम से आप इसको connect कर सकते हैं, प्राइस की बात करें, तो यह भी जो ह बहुत दिनों तक आप इसको use कर सकते हैं, बाकि next के अगर हम बात करते हैं, तो आज आते हैं फिलिप्स के अंदर, फिलिप्स का यह जो model है, 276 B1 model by 94, बहुत ही फेमस model है, अभी फिलहाल बहुत अच्छा बिक रहा है, यह monitor QHD monitor है, जिसके वज़े से ही यह बहुत जादे ब फिचर हैं, यानि कि आप इसको USB Type-C के माध्यम से, अगर आपका laptop के अंदर thunderbolt है, उसके माध्यम से अगर आप इसको connect करते हैं, तो आप इस monitor के माध्यम से इसमें USB hub भी मिल जाएगा, USB भी connect कर सकते हैं, USB port भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, बहुत सारी चीज से आप इंटरनेट भी connect करके आप चला सकते हैं, built-in speaker height adjustable भी है, बहुत सारे feature से less यह monitor आपको मिल रहा है, जिसका जो price है 26,500 और जो इसके feature हैं, उस हिसाब से अगर देखा जाए, तो यह price बिलकुल भी बर्थ कर रहा है, क्योंकि feature से भरा हुआ यह monitor है, बाकि next की अगर हम ब QHD monitor है, जो कि बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही quality के साथ में यह आएगा, इसके resolution की बात करें, तो 2560 x 44 इसका resolution होने वाला है, जो कि बहुत ही बहुत ही बहुत ही quality आपको देगा IPS panel के साथ में, 75 Hz refresh rate के साथ में है, आई friendly है, बिलकुल भी इसका skin, यानि कितना भी देर त DP port आपको मिल रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है, तो कम price के अंदर, यानि कि 22,999 में 23,000 रुपे में यह भी feature से भरा हुआ monitor आपको मिल रहा है, जितने भी सारे monitor में बगा रहा हूँ आपको, इस सब का link मेरे description में दिया हुआ है, वहां से जाकर कि आप चेक कर सकते हैं कि current price जानने के लिए, description में दिये गले link पर आपको जरूर चेक करें, बाकि next की बात करें तो आजाते हैं, LG के अंदर ultra wide 29 inches के बारे में, जिनको ultra wide चाहिए, सस्ते में यह model बहुत ही famous रहा है, और यह USB type C से भी connect होता है, सबसे बड़ी बात यह है, और यह full HD, इसका जो resolution है, 25 सार कर सकते हैं, video editing कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा experience पर वाइट कराएगा, USB type C display port इसके अंदर मिलता है, HDMI port मिल रहा है, color इसका white है, दिखने में बहुत ही खुबसूरत है, सबसे खुबसूरत है इसका price, model के साथ में इसका price की बात करें, तो 18,700 रुपे भी आपको मिल जाएगा जो कि एक बहुत अच्छा price है, इसका भी price जो है 16,000 से लेकर के 18,000 के बीच में variation रहता है, कभी कभी उपर चला जाता है, सही price का वेट करें, सही price हो, और जब offer मिल रहा हो, आप इसको buy कर सकते हैं, तो दोस्ते वीडियो information आपको कैसा लगा, please आप comment में जूरूर बताएं, इसी प्रकर की बहुत सारी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं स्टेप के तमाम वीडियो को लेकर के आता रहता हूँ, मैं मिलता हूँ नेक्स किसी और अच्छी information वीडियो के साथ में, पूरी वीडियो देखन झाल